यहाँ पर माइनस क्यू चार्ज है और यहाँ पर प्लस क्यू चार्ज है, इनके बीच का डिस्टेंस हम लोगों ने टू एल माना। इसके सेंटर से यहाँ कहीं से आर डिस्टेंस पर यहाँ पर एक पॉइंट है, तो ये पॉइंट जो P है, ये P पॉइंट बेटा एक्सियल पोजीशन हो गया, इसी को एंड ऑन पोजीशन भी कहा जाता है। तो सबसे पहला डेरिवेशन हम लोग यही कर रहे हैं, electric potential at axial position. देखो जब इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला था तो हमको थोड़ा दिमाग लगाना था कि पॉजिटिव चार्ज अपने से दूर इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट करता है, निगेटिव वाला अपनी तरफ करता है, सही है। अब हमें कोई दिमाग नहीं लगाना है, हमको सिंपल फार्मूला लगाना है, क्योंकि ये एक स्केलर क्वांटिटी, इसमें डायरेक्शन होता ही नहीं है। तो अगर P पॉइंट पर आपको पोटेंशियल निकालना है तो बोलो सिंपल है, Q चार्ज की वजह से पोटेंशियल निकालेंगे, माइनस Q चार्ज की वजह से निकालेंगे और दोनों को ऐड कर देंगे। Q चार्ज की वजह से बेटा पोटेंशियल कितना होगा? One upon four pi epsilon naught Q by R. R मतलब ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस कितना था? R माइनस एल। क्या ये बात समझ में आ रही है? Plus one upon four pi epsilon naught, अब चार्ज कौन सा है? माइनस क्यू, तो इसमें हम लोग निगेटिव ले लेंगे और डिस्टेंस कितना हो गया? आर प्लस। आपके मन में हो सकता है ये आ जाए कि सर जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड लिख रहे थे तब तो आपने यहाँ माइनस नहीं लिया था, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड एक वेक्टर क्वांटिटी थी, वहाँ पर प्लस और माइनस का मतलब डायरेक्शन से होता है। तो वहाँ मैंने ये बोला था पॉजिटिव चार्ज है अपने से दूर इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट करेगा और वो निगेटिव है अपनी तरफ करवाएगा। तो वहाँ हमने डायरेक्शन पहले ही कंसीडर कर रखा था और यहाँ डायरेक्शन का कोई लोचा नहीं है, तो यहाँ पर हम विद साइन लेंगे। बात समझ में आया? कोई भी स्केलर क्वांटिटी अगर होती है तो साइन के साथ उसको ऐड सब्ट्रैक्ट किया जाता है, और अगर वेक्टर क्वांटिटी है तो डायरेक्शन के साथ ऐड या सब्ट्रैक्ट किया जाता है। ये बात समझ में आई? ठीक, तो वही काम यहाँ पर है, Q upon four pi epsilon naught आप लोग कॉमन कर लो, one upon R minus L minus one upon R plus L, LCM लेंगे तो बोलो R plus L minus R minus L divided by R square minus L square. R से R cancel, L minus minus L plus L, two L, Q into two L So one upon four pi epsilon naught P upon P बन जाएगा ना? P upon R square minus, ये आ गया बेटा एक फार्मूला। इसमें भी अगर हम आप लोग को याद हो, मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था कि अगर dipole है तो उसका डेफिनेशन ही यही होता है कि two equal and opposite charges separated by a very small distance. मतलब ये जो टू एल डिस्टेंस है वो बहुत छोटा है, तो इसका मतलब आर बहुत बड़ा है। तो अगर ये वाला अजम्पशन हम लोग लेंगे तो R square minus L square की जगह बोलो आर स्क्वायर रखेंगे, तो अपने पास फार्मूला क्या आ जाएगा? Formula will become one upon four pi epsilon naught P upon R square. किधर की तरफ? ELECTRIC POTENTIAL है, ये स्केलर क्वांटिटी है, इसमें डायरेक्शन और एक्शन का कोई मतलब नहीं है। Either it will be positive और it will be negative. वैसे आपका मन क्या कहता है, पॉजिटिव होगा कि निगेटिव होगा? पॉजिटिव होगा। क्यों ऐसा? देखो, पहली बात तो फार्मूला पॉजिटिव आ रहा है। दूसरी बात, ये पी पॉइंट पॉजिटिव चार्ज के ज्यादा करीब है या निगेटिव के? दोनों चार्जेस का पावर बोलो सेम है, क्योंकि दोनों ही क्यू है, सही है ना? ये अपने आसपास ज्यादा पॉजिटिविटी क्रिएट करेगा ना, क्योंकि ये क्लोज है इसके, उससे दूर है। तो आप जिसके क्लोज हो उसी का तो नेचर अडॉप्ट करोगे। तो ये पॉजिटिव कैरेक्टर दे रहा है, पॉजिटिव पोटेंशियल दे रहा है, इसलिए नेट पोटेंशियल भी कैसा है यहां पर, पॉजिटिव। लेकिन अगर यही पॉइंट इधर की तरफ होता तो इस बार हम निगेटिव के करीब हैं, तो निगेटिविटी आएगी, मतलब वहां पर निगेटिव पोटेंशियल आएगा। ये लॉजिक है इसका। क्लियर एकदम? अगला derivation बहुत ही ज्यादा सिंपल है, उसमें electric potential at equatorial position, भाई सेकंड वाला था EQUATORIAL POSITION, EQUATORIAL POSITION पर जरा चेक करो, ये नेगेटिव चार्ज था और ये वाला पॉजिटिव चार्ज है, इनके बीच का डिस्टेंस टू एल के बराबर है, ठीक। इस बार जो पॉइंट है वो पॉइंट यहां कहीं पर है आर डिस्टेंस पर, ये पॉइंट है।
यहां पर हम लोग को बेटा पोटेंशियल निकालना है, तो अगर आपको पोटेंशियल पी पॉइंट पर निकालना है तो अगेन फार्मूला वही है, potential due to Q charge plus potential due to, बोलो क्यू चार्ज की वजह से पोटेंशियल कितना होगा? One upon four pi epsilon naught Q by ये डिस्टेंस, ये कितना है? Under root R square plus, और निगेटिव चार्ज की वजह से पोटेंशियल कितना होगा? One upon four pi epsilon naught minus Q upon that distance is also under root R square plus, क्या ये पोटेंशियल जीरो हो जाएगा? बोलो यार, सेम है, डायरेक्शन का कोई मतलब नहीं है, सिंपली उसको उठा के हमने ऐड किया तो वैल्यू कितनी आ गई? जीरो। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब बेटा ये है कि अगर ये मान लो माइनस टू कूलम का चार्ज है और यहां कहीं पे प्लस टू कूलम का चार्ज है, ठीक, आपसे कहा जाए कि ये मिड पॉइंट है, ठीक है, यहां पर पहली बात तो यहां पे बता दो पोटेंशियल कितना होगा, इस मिड पॉइंट पर पोटेंशियल कितना होगा? जीरो। इसके ऊपर मान लो यहां से ये पास हो रहा है, यहां पर एक पॉइंट है पी, इस पी पॉइंट पर पोटेंशियल कितना है? जीरो। आपसे कहें यहां पर पोटेंशियल बताओ, पी डैश पर अगेन पोटेंशियल इज, मतलब इस पूरी लाइन पर पोटेंशियल क्या है?